हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 5 की worksheet No 98, जो कि 27 october 2021 की worksheet है और आज का सब्जेक्ट है English. और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारी English की बुक से, जो कि है मैरीगोल्ड, यूनिट 4, जो कि है क्राइंग। तो बच्चों सबसे पहले आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे, ठीक है। चलिए अब इस worksheet को हम स्टार्ट करते हैं। Good morning students, hope you are staying safe at home. उम्मीद है कि आप सभी अपने घर पे होंगे और सुरक्षित होंगे। Children, you must have enjoyed reciting the poem crying. तो आपने ये पोम को ज़रूर पढ़ लिया होगा और काफ़ी ज़्यादा इंजॉय भी किया होगा। From the text book Marigold, जो कि हमारी टेक्स्ट बुक मैरीगोल्ड से ही ली हुई है। अब देखो फर्स्ट यहाँ पे पॉइंट बता रखा है, now look at the following pictures and read aloud the words given below. नीचे कुछ पिक्चर्स दे रखी हैं और उनके नीचे कुछ वर्ड्स दे रखे हैं, हमें उन्हें ज़ोर ज़ोर से पढ़ना है। फर्स्ट है थ्रो, थ्रो मतलब फेंकना। सेकंड है जंप, जंप मतलब कूदना। थर्ड है सिंग, सिंग मतलब गाना। फोर्थ है हाइड, हाइड मतलब छुपना। और लास्ट है क्राई, क्राई मतलब रोना। As you can see some actions are taking place in those pictures and the words. तो ये सभी जो वर्ड्स हैं और ये पिक्चर्स हैं, इसमें दिखा रहे हैं कि कुछ ना कुछ काम हो रहा है, यानी कोई एक्शन लिया जा रहा है। Words given below are called action words और डूइंग वर्ड्स। तो इन सभी वर्ड्स को हम या तो एक्शन वर्ड्स बोलेंगे या फिर डूइंग वर्ड्स बोलेंगे। For example throw, sleep, talk, run, eat, drink, swim, laugh etcetera. तो इन सभी वर्ड्स से हमें किसी ना किसी काम के होने का पता चल रहा है। काम हो रहा है उसको हम बोलेंगे एक्शन और इन वर्ड्स को बोलेंगे डूइंग वर्ड्स या फिर एक्शन वर्ड्स। ठीक है बच्चों, चलो इसका नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। Look at the following sentences and underline the action or doing words one has been done for you. तो हमें ये सारे सेंटेंसेस पढ़ने हैं और इनमें उस वर्ड पे हमें अंडरलाइन करना है जो कि डूइंग वर्ड है। जैसे कि फर्स्ट में हमें दिखा रखा है Meena is going to the market. तो गोइंग यहाँ पे एक एक्शन वर्ड है क्योंकि गोइंग का मतलब होता है जाना। सेकंड है mother is cooking in the kitchen. तो मदर क्या काम कर रही हैं?
तो मम्मी यहाँ पे खाना बना रही हैं। ठीक है बच्चों, तो खाना बनाना यानी कुकिंग यहाँ पे एक एक्शन वर्ड है। थर्ड सेंटेंस है Varun is reading a book. Varun क्या कर रहा है? एक बुक को रीड कर रहा है। तो रीडिंग यहाँ पे एक्शन वर्ड है। फोर्थ में है Mini is playing with a ball. Mini खेल रही है एक बॉल के साथ। तो मिनी क्या कर रही है? खेल रही है। तो प्लेइंग यहाँ पे एक्शन वर्ड होगा। और लास्ट वाला सेंटेंस है रेखा is jumping. रेखा क्या कर रही है? जंप कर रही है। तो जंपिंग यहाँ पे एक एक्शन वर्ड है। ठीक है बच्चों, तो बी पार्ट कंप्लीट हो गया। अब हम देखते हैं इसका लास्ट पार्ट जो कि है टॉक टाइम। तो बच्चों आपको इस पिक्चर को ध्यान से देखना है। यहाँ पे एक औरत है, ये एक आदमी है यानी मैन है, ये वुमेन है और ये एक बॉय है। तो आपको गेस करना है कि ये आपस में क्या बातें कर रहे हैं। चलिए इसका आंसर हम लिखते हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले वुमेन बोलती है बी केयरफुल, सावधान रहना। बॉय बोलता है पापा काइंडली होल्ड the bicycle, कृपया मेरी साइकिल को पकड़ लो जिससे वो बच्चा गिरे ना। तो मैन बोलता है ओके बेटा। तो ये कॉन्वर्जेशन आप अपनी नोटबुक में नोट कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव दे रखा है कि बच्चों के साथ साइमन सेज खेल खेलें, इससे बच्चे को विभिन्न वर्ब्स की पहचान करने में मदद मिलेगी। तो बच्चों आप ये खेल अपने पेरेंट्स के साथ खेल सकते हैं और अगर आपको नहीं पता है कि ये कैसे खेलते हैं तो आप इसे गूगल करेंगे या अपने फ्रेंड से पूछेंगे और फिर उसके बाद ये गेम खेलेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये थी आज की हमारी English की worksheet एंड I hope आपको ये वर्कशीट बहुत अच्छे से क्लियर हो चुकी होगी। और बेटा अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.